Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपसे 30 जुलाई के इंडिया और इंटरनेशनल Daily Current Affairs के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और Daily Current Affairs की वीडियोस की अपडेट पाने के लिए Study Zone को SUBSCRIBE जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ग्लोबल एनर्जी श्रेणी का इंफ्रा आइकॉन पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इसमें आंसर आएगा ONGC। ONGC यानी oil and natural gas corporation limited और इसका मुख्यालय वसंत कुंज दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा इसका आयोजन 31 जुलाई को काठमांडू में किया जाएगा। काठमांडू यानी नेपाल में। और इसका आयोजन Asian Institute of Diplomacy and International Affairs तथा नेहरू मेमोरियल म्यूजियम लाइब्रेरी कर रहे हैं। और शिखर सम्मेलन में भाजपा महासचिव राम माधव मुख्य वक्ता होंगे। और इस शिखर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है कि दोनों देशों की संस्थाएं और विभाग आपसी सहयोग से तमाम संसाधनों का बेहतर सामूहिक उपयोग करें। और अगर आपसे नेपाल के प्रधानमंत्री पूछे जाए तो नेपाल के प्रेजेंट प्रधानमंत्री है खड़ग प्रसाद शर्मा ओली और नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 60,000 करोड़ रुपए से अधिक की नई 81 परियोजनाओं की शुरुआत की है? तो इसमें आंसर आएगा उत्तर प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त में शुरू होने वाला अंतर्राष्ट्रीय ब्लॉकचेन कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा हैदराबाद तेलंगाना में किया जाएगा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य उद्यमों, अगली पीढ़ी की वित्तीय सेवाओं, ब्लॉकचेन अनुप्रयोगों और सरकार और नियमों के लिए ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकियों के विकास के लिए ब्लॉकचेन पर विचार विमर्श करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी के द्वारा रूसी ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीता गया? तो इसमें आंसर आएगा सौरभ वर्मा द्वारा। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सौरभ वर्मा किस खेल से जुड़े हुए हैं, तो आपको ये भी याद रखना है कि सौरभ वर्मा बैडमिंटन के खिलाड़ी है। और सौरभ वर्मा का जन्म धार मध्य प्रदेश में हुआ था और फिलहाल वे हैदराबाद में रह रहे हैं। और सौरभ वर्मा के कोच है पुलेला गोपीचंद और सौरभ वर्मा की वर्ल्ड रैंकिंग है 65th और इस ओपन को जीतने वाले वे पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने हेपेटाइटिस की रोकथाम के लिए कौन सी नई योजना की शुरुआत की है? तो इसमें आंसर आएगा राष्ट्रीय वायरल हेपेटाइटिस नियंत्रण कार्यक्रम। और इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी अस्पतालों में हेपेटाइटिस बी और सी के लिए निःशुल्क दवाएं देने और जांच का प्रावधान है। हेपेटाइटिस वायरल की वजह से लीवर में सूजन आ जाती है। कल के क्वेश्चंस में मैंने आपको बताया था कि भारत में हेपेटाइटिस को 2030 तक खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है और विश्व हेपेटाइटिस दिवस हर साल 28 जुलाई को मनाया जाता है। इसके अलावा आपको ये भी क्वेश्चन याद रखना है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री, भारत के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो आपका आंसर होगा doctor JP Nadda. Next question है, कौन सी राज्य सरकार 2 अक्टूबर यानी गांधी जयंती को अपना खुद का खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू करेगी? तो इसमें आंसर आएगा उड़ीसा की सरकार। और उड़ीसा के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लोकसभा में भगोड़ा अपराधी विधेयक बिल पास किया गया है, जिसमें कितने रुपए के अपराध करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी? तो इसमें आंसर आएगा भगोड़ा आर्थिक अपराधी वो लोग हैं जिन्होंने ऐसे अपराध किए हैं जिसमें 100 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा की रकम शामिल है और वे भारत से फरार है या भारत में कानूनी कार्रवाई से बचने या उसका सामना करने के लिए भारत आने से इनकार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे मोहन बागान रत्न 2018 से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो इसमें आंसर आएगा प्रदीप चौधरी को। भारत के सबसे पुराने फुटबॉल क्लबों में से एक मोहन बागान के पूर्व डिफेंडर और पूर्व भारतीय खिलाड़ी प्रदीप चौधरी को क्लब अपने सर्वोच्च सम्मान मोहन बागान रत्न से सम्मानित करेगा। मोहन बागान रत्न की शुरुआत 2001 में हुई थी और दिवंगत साइलेन मान्ना को पहली बार यह पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट आता है, मोहन बागान एथलीट क्लब है क्या? मोहन बागान एथलीट क्लब कोलकाता में स्थित एक भारतीय फुटबॉल क्लब है और यह क्लब 15 अगस्त 1889 को स्थापित किया गया था। इसे भारत का राष्ट्रीय क्लब भी कहा जाता है और इसे एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल क्लब होने का भी गौरव प्राप्त है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का या एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है, तो आपका आंसर रहेगा मोहन बागान एथलीट क्लब। और मोहन बागान किसी यूरोपीय टीम को हराने वाली पहली भारतीय टीम थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया गया है? तो इसमें आंसर आएगा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष तक भारतीय विश्वविद्यालयों ने यूजीसी गुणवत्ता आदेश प्राप्त करने के लिए निर्णय लिया है? तो इसमें आंसर आएगा 2022 तक। उच्च शिक्षा में अनुसंधान और इनोवेशन पर 3 दिवसीय सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ और मुख्य बिंदु शिक्षण अध्ययन प्रक्रिया में की गुणवत्ता में सुधार लाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए भारत का पहला राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान का उद्घाटन हाल ही में किस भारतीय राज्य में किया गया? तो इसमें आंसर आएगा केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान पंजाब के मोहाली में इसका उद्घाटन किया और यह पंजाब के लिए पहला राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान है और भारत में अपनी तरह का एकमात्र ऐसा है जो विशेष रूप से महिलाओं के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय क्षेत्रीय फिल्म ने तीसरे love international film festival USA में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार जीता है? तीसरा लव इंटरनेशनल फिल्म उत्सव लॉस एंजलिस अमेरिका में संपन्न हुआ और इस उत्सव में 36 देशों से 156 से भी ज्यादा फिल्में दर्शाई गई। इस उत्सव में भारत की ओर से असमिया फिल्म जोई होबोते धेमालिते यानी इसका मतलब है सतरंगी खेत ने बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जीता। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये फिल्म किस राज्य से जुड़ी है, तो आपका आंसर होगा असम राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने माता पिता की देखभाल से संबंधित परिणाम योजना को लागू करने की घोषणा की है? तो इसमें आंसर आएगा असम सरकार ने। असम सरकार ने देश में पहली बार एक अनूठी योजना परिणाम योजना शुरू करने का निर्णय लिया और इस योजना को 2 अक्टूबर यानी गांधी जयंती से लागू कर दिया जाएगा। इसके अंतर्गत ऐसी सरकारी कर्मचारियों के मासिक वेतन से 10 से या 15% तक की राशि काट ली जाएगी जो अपने माता पिता या दिव्यांग भाई बहन की ठीक से देखभाल नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम संगठन द्वारा फ्लैश बाढ़ के पूर्वानुमान की तैयारी के लिए कौन से एशियाई देश को नोडल सेंटर के रूप में नामित किया गया है? तो इसमें आंसर आएगा भारत को। इसका मतलब है कि भारत को एक अनुकूलित मॉडल विकसित करना होगा जो वियतनाम, श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड में बाढ़ की अग्रिम चेतावनी जारी कर सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में इबोला वायरस की नई प्रजाति बोम्बाली वायरस को खोजा गया है? तो इसमें आंसर आएगा बोम्बाली वायरस को सेरा लियोन कंट्री में पाया गया है और सेरा लियोन कंट्री अफ्रीका महाद्वीप की एक कंट्री है और यह वायरस चमगादड़ों में पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा युवा पुलिस अधीक्षक सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? तो इसमें आंसर आएगा नई दिल्ली में। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो द्वारा आयोजित युवा पुलिस अधीक्षक के द्वितीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्निटिन सॉफ्टवेयर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसमें आंसर आएगा टर्निटिन सॉफ्टवेयर का उपयोग साहित्य चोरी की जांच करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला चियो मियाको, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस देश से थी? चिया मियाको का निधन 117 वर्ष की उम्र में हो गया और वे जापान से थी। कल के Current Affairs के क्वेश्चंस में से आपके लिए कुछ क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। आपका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कोची में खेले गए ला लीगा वर्ल्ड टूर्नामेंट 2018 की चैंपियनशिप किसने जीती है? आपके ऑप्शंस है Delhi Dynamo, Chennai NFC, Girona FC और केरला ब्लास्टर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की महिला कंपाउंड टीम मौजूदा तीरंदाजी विश्व रैंकिंग में सबसे ऊपर है? आपके ऑप्शंस है चीनी, जर्मनी, ईरान और भारत की team. Thank you guys for watching our video. आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और साथ ही आप हमारे चैनल Study Zone को SUBSCRIBE जरूर करें ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। अब आप हमें FACEBOOK लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस लिंक पर जाकर आप हमारी नई वीडियोज़ की अपडेट पा सकते हैं।